तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे senior citizen saving scheme calculator. तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो मैंने थोड़े से लेबल्स डिफाइन कर दिए हैं। यहाँ पे डिपॉजिट का सेल है और यहाँ पे मंथ्स का सेल है जो कि हमने जनवरी से लेके अगले साल जनवरी तक लिया है। यहाँ पे interest rate है जो कि हम डिफाइन करेंगे कि interest rate क्या चल रहा है अभी senior citizen saving scheme account में। यहाँ पे इंटरेस्ट है जो कि कैलकुलेट करेगा आपका इंटरेस्ट, क्वार्टरली आपको कितना इंटरेस्ट मिलेगा और साल में पूरा इंटरेस्ट कितना होता है वो हम इस कॉलम में दिखाएंगे। तो दोस्तों Senior Citizen Saving Scheme के बारे में अगर मैं आपसे कहूँ तो ये Government-backed saving scheme है। इसका मतलब ये है कि जो भी रिटर्न्स है वो गारंटीड है और जो भी आपका प्रिंसिपल अमाउंट है वो भी गारंटीड है। तो बहुत ही लो रिस्क है इस अकाउंट में। दूसरी चीज़, ये जो Senior Citizen Saving Scheme है ये पाँच साल के लिए होता है। तो जो भी आप डिपॉजिट करोगे अपना अमाउंट वो पाँच साल तक आपका अमाउंट जो है वो लॉक्ड इन रहेगा। तीसरी चीज़ ये है दोस्तों कि जिनकी उम्र जो है साठ साल या उससे ज़्यादा है वो इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं, जो कि Senior Citizen Saving Scheme है इस अकाउंट को। चौथी चीज़ ये है दोस्तों कि इसका जो इंटरेस्ट है वो हर क्वार्टर में कैलकुलेट होता है। तो वो हम देखेंगे इस वीडियो में कि कैसे हर क्वार्टर में आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होते जाएगा एग्जाम्पल के तौर पे। तो जल्दी से हम एग्जाम्पल्स भी ले लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो डिपॉजिट वो मैं देता हूँ पाँच लाख रुपए का और interest rate जो है वो देते हैं हम 7.4% का। तो दोस्तों अभी जो क्वार्टर चल रहा है जुलाई से लेकर सितंबर 2020 का, उस टाइम जो interest rate है वो 7.4% का है और ये एनुअल interest rate है दोस्तों। मतलब क्या है कि ये साल का interest rate है। तो इसे जस्ट मैं एक्सटेंड कर देता हूँ और इसका जो कैलकुलेशन प्रोसेस है वो इस प्रकार से है दोस्तों कि अगर आपने डिपॉजिट किया है पाँच लाख रुपए और आपने अकाउंट खोला है अपना पाँच लाख रुपए से और जनवरी के महीने में खोला है समझो, और interest rate जो है वो चल रहा है 7.4%, तो क्या होगा कि पहली तारीख के April में जब क्वार्टर ख़त्म होगा तो आपको वो इंटरेस्ट उस क्वार्टर के लिए मिलते जाएगा। तो दोस्तों जैसे कि आप ये ग्रीन कलर सेल्स देख रहे हो, इनके पहली तारीख में आपको इंटरेस्ट मिलना शुरू होगा। तो बेसिकली ये जनवरी में आपने अकाउंट खोला है तो आपको April से मिलना शुरू हो जाएगा इंटरेस्ट। उसके बाद जुलाई में भी मिलेगा पहली तारीख के, और पहली तारीख अक्टूबर में भी मिलेगा, और फिर अगले साल के पहली तारीख के जनवरी के महीने में आपको इंटरेस्ट मिलेगा। तो दोस्तों ये इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होगा ये हम देखते हैं। तो बेसिकली इसके लिए एक फॉर्मूला है, वो इस प्रकार से है कि ये जो आपका इंटरेस्ट है आ, वो जो interest rate है ये आपका 7.4% उसको लिया जाएगा। अब ये जो है ये साल का interest rate है दोस्तों, तो इसे हम क्वार्टर में अगर कन्वर्ट करेंगे तो हमें इसको डिवाइड बाय फोर करना होगा। इसका मतलब क्या है कि 7.4 डिवाइड बाय फोर करेंगे मतलब हमें एक क्वार्टर का interest rate मिलेगा और उस क्वार्टर के interest rate को हम मल्टीप्लाई करेंगे हमारे डिपॉजिट से जो कि पाँच लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट है, तो उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे और डिवाइड करेंगे हंड्रेड से।
तो दोस्तों इस प्रकार से ये जो इंटरेस्ट का कैलकुलेशन है वो होता है। तो अगर मैं फिर से अगर आपको कहूँ जो इंटरेस्ट है वो इस प्रकार से कैलकुलेट होगा कि आपका जो interest rate है उसे लेना है हमें, डिवाइड बाय फोर करना है ताकि हमें एक क्वार्टर का interest rate मिले और उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे अपने डिपॉजिट अमाउंट से जो कि ये वाला पाँच लाख का राशि है और डिवाइड करेंगे हंड्रेड से। तो जब हम एंटर पे क्लिक करेंगे तो हमें एक अमाउंट मिलेगा। तो ये अमाउंट आपका जो क्वार्टरली इंटरेस्ट है वो है दोस्तों। तो April की पहली तारीख में अगर आपने पाँच लाख डिपॉजिट किया है जनवरी के महीने में तो फर्स्ट ऑफ April उसी आ, साल में आपको 9,250 का इंटरेस्ट मिलेगा अगर आपका interest rate जो है वो चल रहा है 7.4%। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट चीज़ नोट करने की ये है कि जिस टाइम आप अपना senior citizen saving scheme का जो अकाउंट ओपन करोगे उस टाइम जो आपको interest rate मिलता है वही interest rate throughout the maturity period आपको एप्लीकेबल होगा। इसका मतलब यह है कि क्वार्टरली जो senior citizen saving scheme में interest rate revise होते रहते हैं वो आपके अकाउंट में अप्लाई नहीं होगा, क्योंकि आपने जब अकाउंट खोला था वो 7.4% का interest rate था, तो वही एप्लीकेबल होगा पूरे पाँचों साल तक। तो जैसे मैंने कहा कि पाँच साल तक आपका ये अमाउंट जो है वो लॉक्ड इन रहेगा, तो interest rate भी आपका लॉक्ड ही रहेगा, उसी interest rate पे आपको इंटरेस्ट मिलना शुरू होगा अगले क्वार्टर से अगले पाँच साल तक। तो दोस्तों हम जुलाई के लिए भी वही सेम फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। तो हम क्या करेंगे, हमें क्वार्टर का interest rate चाहिए तो हम ये क्वार्टर का interest rate लेंगे, हम डिवाइड करेंगे इसको फोर से, ठीक है, और हम मल्टीप्लाई करेंगे इसको अपने डिपॉजिट से और डिवाइड करेंगे हंड्रेड से। तो दोस्तों ये सेम अमाउंट हमें मिलते जाएगा हर क्वार्टर। उसी प्रकार हम इसके लिए भी ये कर देते हैं, इंटरेस्ट जल्दी से कैलकुलेट कर देते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो हमने अपना जो फॉर्मूला है वो चारों क्वार्टर्स में डाल दिया है, April के महीने में, जुलाई, अक्टूबर और जनवरी के महीने में। तो इन महीनों की पहली तारीख में आपको इतना इंटरेस्ट मिलते जाएगा। तो जो साल का इंटरेस्ट होगा दोस्तों वो होगा पूरा इसका एडिशन, जो कि जो भी इसका ऐड करके हमें वैल्यू मिलेगा वो आपका साल का interest rate होगा। तो साल का भी interest rate हम जल्दी से डिफाइन कर देते हैं। हम इसको सम करते हैं ये वाले वैल्यूज़। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि सैंतीस हज़ार, थर्टी सेवन थाउजेंड हो गया आपका साल का इंटरेस्ट। तो इस तरीके से अगर आपका डिपॉजिट जो है पाँच लाख रुपए का है और अगर आप ओपन करते हो senior citizen saving scheme account जनवरी के महीने में और आपका interest rate है 7.4%, तो आपका इंटरेस्ट जो है 9,250 होगा हर क्वार्टर और फिर साल में जो है वो इतना टोटल हो जाएगा दोस्तों। इसका मतलब क्या हुआ कि साल में अगर सैंतीस हज़ार है तो पाँच साल के बाद कितना होगा, हम जस्ट इसको मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, तो इसका जो फॉर्मूला होगा वो ये नंबर जो कि सैंतीस हज़ार है और मल्टीप्लाई करेंगे हम इसको फाइव, तो ये पाँच साल का आपका इंटरेस्ट हो गया दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा जो Senior Citizen Savings Scheme है इसमें इंटरेस्ट कैलकुलेट होते रहता है और पाँच साल के बाद जो राशि होगी पाँच लाख के डिपॉजिट पे वो होगा एक लाख पिचासी हज़ार रुपये। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको ये जो क्वार्टरली इंटरेस्ट है वो मिलते जाएगा और जो टोटल इंटरेस्ट होगा पाँच साल के बाद वो होगा एक लाख पिचासी हज़ार रुपये प्लस जो आपका डिपॉजिट अमाउंट है दोस्तों वो भी आपको पाँच साल के बाद मिलेगा। इसका मतलब क्या है कि आपको ये इंटरेस्ट के साथ जो कि ये है प्लस आपका जो डिपॉजिट अमाउंट है वो उसको हम ऐड कर देते हैं, तो जो टोटल अमाउंट होगा दोस्तों वो होगा छः लाख पिचासी हज़ार रुपये। तो दोस्तों अगर आप रिटायर्ड हो या फिर अगर आपकी उम्र 60 साल या उससे ज़्यादा है तो आप senior citizen saving scheme account open कर सकते हो और आपके डिपॉजिट के हिसाब से आप ये देख सकते हो कि आपके अकाउंट ओपनिंग के टाइम इंटरेस्ट रेट क्या चल रहा है और किस हिसाब से आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा हर क्वार्टर में। उसी हिसाब से साल में आपका क्या इंटरेस्ट होगा और फिर पाँच साल के बाद क्या इंटरेस्ट होगा वो भी आप कैलकुलेट कर सकते हो इस एक्सेल शीट के द्वारा। और फिर एंड में आपका इंटरेस्ट के साथ आपका जो डिपॉजिट है वो भी मिलाकर आपका जो टोटल अमाउंट है वो कितना हो जाता है, मैच्योरिटी अमाउंट जिसे हम कहते हैं, तो वो भी आप कैलकुलेट कर सकते हो इस एक्सेल शीट के द्वारा। तो दोस्तों जल्दी से हम और एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। समझिए अगर आपने 10 लाख का इसी प्रकार से डिपॉजिट किया है और हम सेम इंटरेस्ट रेट रखते हैं 7.4% का, तो आप जैसे देख रहे हो साल का जो है सैंतीस हज़ार का जो इंटरेस्ट मिल रहा था आपको वो अब चौहत्तर हज़ार हो जाएगा और तीन लाख सत्तर हज़ार जो है वो आपका टोटल इंटरेस्ट हो जाता है पाँच साल के बाद। और जो आपका टोटल मैच्योरिटी अमाउंट होगा वो होगा तेरह लाख सत्तर हज़ार रुपये। तो दोस्तों इस प्रकार से हम इंटरेस्ट जो है वो कैलकुलेट करते हैं senior citizen saving scheme account में। और एक चीज़ दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पाँच साल के बाद आपके पास ऑप्शन रहता है कि आपको अगर अपना प्रिंसिपल अमाउंट निकालना है तो आप निकाल के उस अकाउंट को क्लोज कर सकते हो या फिर आप उस अकाउंट को एक्सटेंड भी कर सकते हो और तीन साल तक के लिए। तो अगले तीन साल भी आपको इसी प्रकार से इंटरेस्ट मिलते रहेगा हर क्वार्टर में और उसी हिसाब से आप ईयरली जो इंटरेस्ट है आपका क्या होता है वो भी आप कैलकुलेट कर सकते हो। दोस्तों आप मेरे बाकी के वीडियोस भी देख सकते हो जिसमें मैंने आपको एक्सेल कैलकुलेशन के जरिए ये बताया कि पीपीएफ में कैसे आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा, सेविंग्स अकाउंट में कैसे आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होता है और इनकम टैक्स के लिए भी दोस्तों आप मेरे जो वीडियोस हैं वो देख सकते हो। मैंने ऑलरेडी डाले हुए हैं वीडियोस कि किस प्रकार से फाइनेंशियल ईयर 2020 और 21 के लिए आप अपना इनकम टैक्स कैलकुलेट कर सकते हो ओल्ड टैक्स स्लैब्स और न्यू टैक्स स्लैब्स के हिसाब से। दोस्तों आप मेरा free Android app FinCalC download कर सकते हो जो कि आपको मदद करेगा इनकम टैक्स कैलकुलेट करने में और पीपीएफ इंटरेस्ट भी कैलकुलेट करने में। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है। ये एब्सोल्युटली फ्री है और प्ले स्टोर पे ऑलरेडी अवेलेबल है।
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल FinCalC TV को, ताकि आगे आने वाले वीडियोस भी आप देख सकें। और हाँ, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। धन्यवाद।